तो आप लोग आप सोफट बोक्स लाइट बनके तयार हो चुका है जरसा कि आप लोग देख सकते हो तो आपको भी सोफट बोक्स बनाना है वो भी कम बज़र में लगबग दिड़ से 200 रुपे में तो इस वीडियो को इंटर देखना बहुत ही कम बज़र में आपको मतलब ख़िदा चाहते हो तो काफी ज्यादा बज़र है तो अगर कम बज़र में बनाना चाहते हैं अच्छा स्वर्पक तो इस वीडियो को इंटर देखना चलिए बिना टाइम वेस्ट किये शुरू करते है तो तो गाइस यह हमने काट ली है और इसको भी साइबर साइब साइब देखना फिर फोर्मा रा अच्छा से लोग रहते हैं यार यह बज़ को अच्छा लोग रहते हैं यह तो पागल कुते का गाड़ी उटागे ले जाएगा बता रहा है अग हुआ हुआ हुआ... कन एन उत sharpener किया झात हुआ? रहर हुआ हुआ गजुआ हुआ हा utiliser भी इस साल हुआ ह मईस प्लिउna झातले हुआ क्या कर रहा है गुलू साले को भम से उड़ा दूगा एक बार हाथ में आ जाए तो इसको पन कर दिया है उलोग आई देख रहा है सब को इसको हम लोग को काफी जादा बरुस्ता आये चिलाएगा भी नहीं हम लोग को देखे लिए और भी समान लाए है जैसा कि आप देख सकते हो तो यह रहा है अल्मुनियम फॉयल पेपर इसको बोलता है जो मिठाए उठाए जो आपने मिठाए उठाए जो लगा रहता है वह इसमें खामा जो है से प्रता विल्कुट खामा अगम से प्रेयर खाव लोग कभी तो वही है यह और भी इसमें चीज़ा है लिखाते है तो यह है वाइट पेपर इसके अंदर में राखे हैं मुड़ के से रिटिव और वो अब भूल्डर रुवायर बल्व नहीं खरदा चूकी बल्व भर में यह है तो भावला खुड नहीं है और यह राखेंची केज़ी भी घर का यह खजदा नहीं है तो यह सब सामान जरुरत पड़ेगा इसमें तो हमने लिया एक कार्टून एड उसको जो है इस माप के तो ने में काट लिया ओपर से 10 cm उपर से नीचे लेके 15 cm और नीचे का लंबाय जो है 35 cm फिर आपको इस तरह के चार काटन काट लेना है और इस तरह से नीचे में सेट कर देना है इसके बाद आपको इस पर से अप्लाई करना है काटन के बीच में थोड़ा से गैप छोड़ दाना ताकि यह अच्छा से मुड़ जाए बाद में और फिर आपको अप्लाई करना है तो तो अच्छे तरीके से अप देख सकते हो और हमने अच्छी तरीके चुपाइब कर दिया ये बिल्कुल उसके बहुत हो चुका तो यह चारो तरफ से मजबूत हो जाएगा इस पर अच्छे तरय के सेलेटी अप्लाई करने के बाद चारों तरफ से इसके इनर सएड में गोल लगाना है ताकि इस पर ऑल्हीं पेपर वह तो इसके जो है इनर साइड में हम पहले गॉन लगा देते हैं और अच्छे तरीके से अप्लाइ करते हैं गॉन लगाने के बाद इस पे जो है अल्मियम पेपर हमने चिपका दिया जैसा कि आप देख सकते हो अधा दूरा बांकी है अभी इसको पूरे तरीके चिपकाएं और चारो तरफ से पैक कर देंगे इसको तब जो हमारा लाइट तयार होगा ध्यान रहे अल्मियम पेपर आपको अच्छे तरीके साब्धानी प्रूब अप्लाइ करना अगरा थोड़ा भी मिस्टिक आपने की तो वह फट जाएगा तो जैसा कि आप देख सकते हो हमने इसके च चुistesacker करना है ताकि होलडर सेंट यूम फिट बैठ सके अब जू यह स 때는 का चेदर जो हमने बना अ उसको पीछे से लगाना है कुछ इस तरीके से में आपको हव्लडर फिट करना आए हूं अब जह इस पर ललणा कर इसको अंदर क्षे वाईट पर अप्लाइब करने के बाद कर टबज़ा कर हमारा सोफ्ट बॉक्स बनकर तईयार हो जाएगा जैसा कि आप देख सकते हो तो आपको इसको जला के दिखाते हैं तो चलिए अंदर चलते हैं तो आपको देख सकते हो मैं बेना लाइट का कैसा दिख रहा हूं आपको देखी सकते हो अब लाइट को चलाते हैं तो आपने लोग आप सब्सक्राइट अधन के तयार हो चुका है जैसा कि आप लोग देख सकते हो काफी लग रहा है याँ दिख रहा है तो आप लोग कमेंट में बताता हूं कैसा लग रहा है अब आप लोग देखो देख लोगा हूँ secrets साथ दिख़ो जाते हैं आप देखो साथ मतल्हारा होगा तो लाइक करदेए सब्सक्राइब भीそ कर नहीं आए तो मिलेख तक लिए झाल झाल